नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं आयुष्मान भव, मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. और आज पैदा हुए लोगों के लिए हमारी तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं। Wish you very happy birthday. आज 27 अप्रैल को जिन लोगों का भी जन्मदिन है वो पूरे वर्ष चमकते रहें, यशस्वी रहें, स्वस्थ रहें, बड़ों का आशीर्वाद पाते रहें। ऐसी हम परमपिता परमेश्वर से, अपने उस नाथ से, अपने उस ठाकुर जी से प्रार्थना करते हैं। मित्रों, जानकारी दें, हम आगे की तरफ बढ़ें। बता देते हैं कि अब हमारी जो छूट प्रक्रिया थी वो समाप्त हो गई है। जो 5100 में तीन कुंडली आप दिखाते थे वो समाप्त हो गया, लेकिन कुछ हद तक अभी भी है। जैसे दो कुंडली पर पहले पति पत्नी का ही हम देखते थे मैचिंग, अब कोई भी दो कुंडली मात्र 5100 में दिखा सकता है। तो इस सुविधा का भी लाभ आगामी 3 मई तक ही चल पाएगा, तो ले सकते हैं आप भी। बात करते हैं आज पैदा हुए लोगों की शिक्षा के विषय में। पढ़ाई के मामले में बेहतरीन समय है आपका। मतलब ये समझ लीजिए कि मई जून जुलाई में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी और निश्चित रूप से आप अच्छा परफॉर्म करके आगे बढ़ेंगे, परेशानियां एकदम नहीं। व्यापार अच्छा चलेगा, रुके बिजनेस आगे बढ़ जाएंगे, परेशानियां दूर हो जाएंगी, धन की स्थिति अच्छी है। प्राइवेट सेक्टर के लिए मुश्किलें आएंगी, लेकिन मई जून आते आते सब ठीक हो जाएगा। जुलाई अगस्त प्रमोशन है, सितंबर अक्टूबर नई नौकरी की संभावना है, दिसंबर जनवरी मकान और शादी की संभावना बनती है, फरवरी और मार्च में वाहन सुख अच्छा दिखाई देता है। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए समस्याएं शुरुआत में रहेंगी जून जुलाई तक, फिर तो प्रमोशन का जो दौर शुरू होगा वो नवंबर तक बदस्तूर जारी रहेगा। कुछ ऐसी संभावनाएं भी बनती हैं जहां पर बहुप्रतीक्षित कार्य आपके सरकारी क्षेत्र वाले संभव होंगे। मकान खरीद लेंगे आप। बेटी की शादी अगर विवाह योग्य होगी कन्या और आप सरकारी क्षेत्र में हैं और आपका जन्मदिन आज 27 अप्रैल को है, तो इस वर्ष कन्या का विवाह लगभग तय है। स्वास्थ्य के मामले में कुछ परेशानियां रहेंगी, लेकिन दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा रहेगा। अच्छा हाँ, सरकारी क्षेत्र वालों के प्रमोशन के चांसेस नवंबर और मार्च में है, मार्च 21। दाम्पत्य जीवन में बहुत सुखद एहसास रहेगा। पति पत्नी दोनों एक दूसरे को समझ सकते हैं। बीच में कोई हस्तक्षेप था वो दूर हो जाएगा, बड़ी उलझनें खत्म होंगी।
लव लाइफ बेहतर क्षेत्र में है, किसी तरह की परेशानी नहीं हो सकती है। स्वास्थ्य के मामले में सब कुछ बहुत सकारात्मक रहेगा। जबरदस्त स्वास्थ्य लाभ आपको होगा, आप पर भरोसा बढ़ेगा। पुरानी समस्याएं सदा सर्वदा के लिए दूर हो रही हैं। लव लाइफ थोड़ा सा टफ रहेगा, लेकिन उसको आप संभाल सकते हैं। लव लाइफ की पुरानी जितनी दिक्कतें थी उनको आप दूर कर सकते हैं और आप पर एक भरोसा बढ़ेगा। जून जुलाई में शादी की चर्चा परिजनों से कर सकते हैं। अगस्त रुक जाइएगा, अक्टूबर में फिर संभावनाएं बनती हैं, चर्चा करिएगा। शादी फरवरी मार्च में तारीख पड़ सकती है। उपाय के तौर पर हम बताएंगे, स्वास्थ्य पहले चर्चा कर लेते हैं। हेल्थ वाइज किसी तरह की दिक्कत नहीं है। पुरानी जो बीमारियां थीं, जो दिक्कतें थीं, परेशानियां थीं, वो अपने आप दूर हो रही हैं। और सबसे बड़ी चीज़, सबसे बड़ी खुशी जो मिलेगी वह ऑपरेशन सक्सेसफुल रहेगा। दिनांक 27 अप्रैल को पैदा हुए लोगों के लिए जिनकी डिलीवरी के केसेस हैं वो भी बहुत अच्छे सक्सेसफुल रेशियो को टच करेंगे। संतान जन्म सुगम रहेगा। प्रयोग क्या करना चाहिए बताएंगे, पहले देखें कहीं गाड़ी उड़ी तो नहीं लड़ेगी। तो भैया अगर देखा जाए तो ग्रह गोचर की स्थिति के आधार पर जो आज प्रातःकालीन ग्रह बने हैं और जो आगे का गोचर कहता है, मिला जुला करके नवंबर महीने में आपके वाहन दुर्घटना की संभावना सबसे प्रबल है, खास तौर पे मंगलवार और शनिवार को। मिलेंगे आप, अगर ये टैली कर गया ना तो आप दौड़ के आएंगे मिलने, मुझे पता है। प्रयोग क्या करना चाहिए आइए नोट कर लीजिए आप। तीन लोगों को दूध का दान कर दीजिए, पैकेट वाला दूध ले लीजिए। किन्हीं तीन लोगों को पाठ्य पुस्तक दान कर दीजिए, कोई भी धार्मिक पुस्तक भी कर सकते हैं, मंदिर में रामायण गीता वगैरह। आज जिनकी शादी की सालगिरह है, तीन लोगों को खाना खिलाकर तीन बच्चों की पढ़ाई में मदद करना है। बस इतना सा करिए। शुभकामनाएं देते हैं, प्यार देते हैं, दुलार देते हैं। प्रसन्न रहें, आगे बढ़ें, आगे बढ़ें, आगे बढ़ें। अब आइए आगे जान लेते हैं आज जिनकी शादी की सालगिरह है उनके लिए क्या उपाय है। तो भैया आपके लिए जो उपाय है वो है तीन लोगों को खाना खिलाकर तीन बच्चों की पढ़ाई में मदद करना है। बस ये एक सारांश होता है पाँच मिनट का, और एक प्रयोग होता है साल भर का। शेयर कर लिया करिएगा, अपने मित्रों को टैग कर दीजिए, नीचे कमेंट बॉक्स में उनका नाम लिख दीजिए, उनके लिए ये गिफ्ट होगा। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू, नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।